नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं NIOS Class 12 के हिंदी का syllabus. इस वीडियो में हम हिंदी का syllabus डिस्कस करने वाले हैं। काफी सारे स्टूडेंट्स थे जिनको हिंदी का syllabus को लेकर डाउट था, क्या कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं, क्या-क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, सारी चीजें जो है इस वीडियो में कवर होने वाली है। तो पूरी वीडियो एंड तक देखना ताकि सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। साथ ही syllabus कैसे डाउनलोड करना है, sample paper कहाँ मिलेंगे, सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना टाइम वेस्ट करें। ऐसी ही वीडियोस अगर आपको और चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना। और हिंदी का sample paper का अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए हो या हिंदी की मैराथन क्लास अगर आपको चाहिए हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। उसी बेस पे हम मैराथन क्लास की प्रिपरेशन करेंगे और आपके लिए कंप्लीट syllabus वाली वीडियो लेकर आएंगे, जिससे आपका एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सके और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प अच्छा जा सके आपका एग्जाम। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। तो सबसे पहले बात करने वाले हैं हम syllabus कैसे डाउनलोड वगैरह करना है। तो सिंपल आप गूगल पे खोलेंगे, गूगल खोलेंगे और सर्च करेंगे NIOS sample paper या syllabus. तो सबसे ऊपर एक ये वाला लिंक आएगा जो अभी आपको पीछे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो आपको उस पर डायरेक्ट क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूरी क्लास ट्वेल्थ के जितने भी सब्जेक्ट है उन सारे सब्जेक्ट्स के syllabus यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अब नीचे स्क्रॉल करके आपको सारे syllabus तो दिख जाएंगे, लेकिन अभी फिलहाल हमारा मेन मोटो कौन सा सब्जेक्ट है, हिंदी और आ, हिंदी का न्यू और ओल्ड syllabus. तो न्यू ओल्ड ओल्ड syllabus आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, beautification of syllabus old new, sample paper भी आपको ओल्ड और न्यू दोनों दिख रहे होंगे और क्वेश्चन पेपर डिजाइन भी दोनों के आपको दिख रहे होंगे। अब जो है सबसे पहली बात यह आ जाती है, अब बच्चे जो है इस बात को लेके काफी ज्यादा डाउटफुल है कि हम न्यू बुक से पढ़े या ओल्ड बुक से करें, और न्यू बुक्स जो है अभी मिली भी नहीं है तो कैसे कर सकते हैं। खाली पीडीएफ जो है ऑनलाइन आपको अवेलेबल है, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो देखिए NIOS ने एक नोटिफिकेशन जारी करा था कुछ दिन पहले, मैं स्क्रीन पे लगा दे रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा। उसमें NIOS ने बोला था वो आपकी चॉइस है, आप न्यू syllabus के अकॉर्डिंग देना चाहते हो या ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग देना चाहते हो, ये आपकी टोटली चॉइस है। आपने जिस भी syllabus के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करी है उसके अकॉर्डिंग आप अपना एग्जाम दे सकते हो अप्रैल और अक्टूबर के सेशन में। तो अभी जो है अक्टूबर का अप्रैल का सेशन है, तो इसमें आप कोई सा भी एग्जाम दोनों में से कोई सी भी बुक पढ़ के आराम से जाके दे सकते हो प्रिपेयर करके। तो अभी मैं आपको syllabus दिखाने जा रहा हूँ, पहले मैं ओल्ड दिखाऊंगा फिर मैं आपको न्यू syllabus दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ओल्ड syllabus दिख रहा होगा, जिसमें आपका 40% पार्ट जो है वो टीएमए में आ जाता है और 60% आपका सार्वजनिक परीक्षा यानी पब्लिक एग्जाम में आ जाता है। अब कौन-कौन से चैप्टर जो है इसमें इंपॉर्टेंट है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो पूरी देखना। तो पहले हम बात करने वाले हैं कौन-कौन से चैप्टर आपके syllabus में आ रहे हैं, कौन-कौन से नहीं आ रहे हैं।
तो अभी जो इस साइड जितने भी चैप्टर आपको दिख रहे हैं, इस साइड आपके लेफ्ट साइड जितने भी चैप्टर दिख रहे हैं वो सारे चैप्टर जो है एग्जाम में नहीं आएंगे, सिर्फ और सिर्फ राइट हैंड साइड वाले chapters आएंगे, जिनमें टोटल 23 chapters हो जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पुस्तक एक बताई गई। पुस्तक एक में तुलसीदास, एक पेड़, एक था पेड़ एक था टूट, दो कलाकार, सार कैसे लिखें, कैसे करें। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो पुस्तक टू आ जाती है उसमें से चैप्टर नंबर, पुस्तक टू में से चैप्टर नंबर ट्वेल्व और फिफ्टीन नहीं आएंगे, बाकी सारे चैप्टर आएंगे। उसके बाद पुस्तक थ्री की बात करें तो इसमें आधा चैप्टर कर दिया, मतलब कि twenty two, twenty three, twenty five, twenty nine, thirty, ये पांच चैप्टर आएंगे। पुस्तक चार में दो है, एक है तीन लघु कथाएं और एक है विराटा की पद्मिनी, तो विराटा की पद्मिनी ही आएगा सिर्फ, जो कि एक उपन्यास है और बहुत बड़ा चैप्टर है ये। ठीक है, उसके बाद पुस्तक का और खा में दोनों में से कोई एक करना होता है तो आप ऊपर के ये चार कर सकते हैं, चाहे नीचे के ये चार कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, आपको जो भी इजी लगे आप वो वाला कर सकते हैं अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका ओल्ड syllabus. अब बात करते हैं न्यू syllabus. न्यू syllabus में क्या है, तो न्यू syllabus में आप देखोगे जो chapters है वो भी रिड्यूस कर दिए गए हैं न्यू syllabus के अकॉर्डिंग। लेकिन इसमें एक कंडीशन थी, अगर आप बुक खोलेंगे, अगर इसका ये ऑनलाइन पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे तुलसीदास, सूरदास और मीराबाई, तीन चैप्टर देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे आप जब स्क्रॉल करोगे, नीचे आएंगे हम, तो यहाँ पे आप देखोगे मीराबाई का एक अलग चैप्टर है, तुलसीदास का एक अलग चैप्टर है, और न्यू syllabus में क्या कर दिया गया है, दोनों को एक में ही कंबाइन कर दिया गया है। तो हुआ कुछ नहीं है, syllabus लगभग लगभग सेम ही है, बस जो चैप्टर की काउंटिंग थी अलग-अलग करके उनको मर्ज कर दिया गया है। काफी सारे ऐसी पोएम वगैरह देखने को मिल जाती है इसमें ऐसा कर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको देखोगे आप न्यू syllabus के according chapter number two, three, five, seven, total sixteen chapter कर रखे हैं, two, five, seven, eight, nine, ten, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen, twenty, twenty one, twenty three, twenty four और ट्वेंटी फाइव। तो ये वो चैप्टर है जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। बाकी जब जो लेफ्ट साइड वाले हैं वो आपके नहीं आएंगे, राइट हैंड साइड वाले सिर्फ और सिर्फ आएंगे। ठीक है, I hope आपको syllabus समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं sample paper की और question paper design की। तो सबसे पहले हम question paper design देखने वाले हैं। पहले हम ओल्ड वाले syllabus का देखेंगे। यहाँ पे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ इसको क्लिक करके। तो अभी जो स्क्रीन पे आया ये हमारा ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग आ चुका है क्वेश्चन पेपर डिजाइन, ठीक है, जिसमें आपके वास्तुनिष्ठ यानी कि वास्तुनिष्ठ मतलब कि आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे वो कौन से आएंगे, कितने कितने मार्क्स आएंगे। एक मार्क्स वाले 20 क्वेश्चंस होंगे, यानी जिसमें आपके MCQ, fill in the blanks, one word, सही गलत, सत्य असत्य, ये सारी चीजें आ जाती हैं। इसके बाद तीन अंक वाले तीन क्वेश्चन आएंगे जो कि नौ मार्क्स के हो जाते हैं। पांच अंक वाला एक क्वेश्चन आएगा पांच मार्क्स का, छह अंक वाले एक क्वेश्चन होगा छह मार्क्स का, दस अंक वाला एक क्वेश्चन होगा दस मार्क्स का। उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न जो है दो और तीन अंक के, ठीक है, दो मार्क्स वाले पांच आएंगे, तीन मार्क्स वाले भी पांच आएंगे, यानी टोटल ट्वेंटी फाइव मार्क्स का हो जाता है। उसके बाद चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन आएंगे जो कि बारह मार्क्स का हो जाता है। उसके बाद दीर्घ उत्तरीय यानी कि पांच छह आठ मार्क्स वाले, तो पांच और आठ मार्क्स वाले दो एक एक क्वेश्चन आएंगे, मतलब तेरह मार्क्स का हो जाता है। कुल आपका हंड्रेड मार्क्स हो जाता है, क्वेश्चन की काउंटिंग हो जाती है फोर्टी वन, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कौन से पोर्शन से कितने मार्क्स का आने वाला है, ताकि आप प्रिपेयर कर सको उसी अकॉर्डिंग। तो कविता जो है आपकी वो ट्वेंटी मार्क्स की आएगी, ट्वेंटी नाइन मार्क्स का आपका आएगा गद्य पठन। गद्य पठन मतलब कि जो आपकी कहानियां वगैरह है उनमें से ट्वेंटी नाइन मार्क्स का आएगा। व्याकरण सिर्फ और सिर्फ टेन मार्क्स की आएगी, तो अगर आप व्याकरण का प्रिपरेशन का सोच रहे हो तो एक पल को छोड़ भी सकते हो, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ टेन मार्क्स की आने वाली है व्याकरण। अगर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है तो वेल एंड गुड, और अगर नॉलेज नहीं है तो इस पर फोकस उतना करने की जरूरत नहीं है। मेन फोकस आपको दो तीन चीजों पे करना है। आप एक तो पोयम जो भी मैं बताऊंगा वो, वो आपको कर लेनी है, ठीक है। दूसरी चीज आप लेखन कौशल यानी कि जो आपके पत्र वगैरह, सार लेखन, ये सारी चीजें आ जाती हैं, इन चीज पे फोकस करेंगे। और पंद्रह मार्क्स का जो है आपका वैकल्पिक, यानी वो जो चार चैप्टर मैंने बताया आपको ऑप्शन में है ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग, तो वो आपको कर लेने हैं, क्योंकि वो पंद्रह मार्क्स के वो हो जाते हैं आपको। अगर, अगर आपको सिर्फ और सिर्फ पास होना है तब तो आप जिन चैप्टर को मैं बता रहा हूँ उन पे, जिन पोर्शन को मैं बता रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे आपका वैकल्पिक हो गया पंद्रह मार्क्स का, इस पे फोकस करेंगे। दूसरा आपका लेखन कौशल हो गया, इस पे फोकस करेंगे। और कविता जो मैं आपको बताऊंगा, गद्य में जो चैप्टर बताऊंगा वो वो फोकस करेंगे। इतना करने के बाद मेरी गारंटी है आपके सिक्सटी प्लस मार्क्स, सिक्सटी तो सेवेंटी परसेंट मार्क्स कहीं नहीं गए हिंदी में। सिर्फ और सिर्फ जो बताऊंगा वो फोकस करना है, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का ये हो गया, फिफ्टीन मार्क्स का ये हो गया। बाकी अब एक चीज और मैं आपको बता दूं, हंड्रेड मार्क्स का जो आपका पेपर आएगा उसको कन्वर्ट, कन्वर्ट कर दिया जाता है कितने में, एटी मार्क्स में।
ट्वेंटी परसेंट मार्क्स आपके टीएमए के होते हैं, टीएमए जो आपने ऑनलाइन सबमिट करा होगा तो ट्वेंटी परसेंट मार्क्स उसके हो जाते हैं आपके, ठीक है। तो एटी मार्क्स ये हो जाएंगे आपके हंड्रेड को कन्वर्ट करके। अब मैंने ये दिखाया आपको ओल्ड syllabus, अब न्यू syllabus के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन पेपर डिजाइन देख लेते हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो है हो सकता है न्यू syllabus उनको आसान लगे तो वो उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करे, तो उसको भी साथ में लेके चलते हैं। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे जो हमारे ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है उसमें एमसीक्यू वगैरह हमारा एक मार्क्स वाले क्वेश्चन बीस आएंगे, तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन आएंगे, सात मार्क्स वाले दो क्वेश्चन आएंगे, दस मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आएगा। उसके बाद लघु उत्तरीय यानी short answer, very short answer, short answer sorry, चार मार्क्स वाले क्वेश्चन दो आएंगे, फिर पांच मार्क्स वाले भी दो आएंगे, छह मार्क्स वाले चार क्वेश्चन आएंगे और आठ मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आएगा, तो जिससे ये हो जाते हैं हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है। अब बात करते हैं कौन से पोर्शन से कितने मार्क्स का आने वाला है। तो देखो इसमें जो है ऑप्शनल वाली मॉड्यूल जो है हटा दी गई है, ठीक है। तो अब जो है आपको क्या करना है क्या नहीं करना है वो चीज मैं आपको इसमें बता देता हूं कि थर्टी मार्क्स का जो है आपका पोयम से आने वाला है, थर्टी फाइव मार्क्स जो है आपका गद्य पठन से आने वाला है। देखो अब मार्क्स इंक्रीज कहाँ किए, अब ओल्ड syllabus में देखोगे आप तो गद्य जो है ट्वेंटी मार्क्स का आ रहा था और न्यू syllabus में कितने का आ रहा है आपका थर्टी मार्क्स का, तो टेन मार्क्स जो है इन लोगों ने यहाँ बढ़ा दिए। उसके बाद आप यहाँ देखोगे ट्वेंटी नाइन मार्क्स का गद्य पठन आ रहा था, तो यहाँ पे कितने मार्क्स बढ़ा दिए, छह मार्क्स यहाँ पे प्लस कर दिए, तो सोलह मार्क्स यहाँ पे इनने इंक्रीज करे हैं। और व्याकरण जो है टेन मार्क्स की उस टाइम पे भी आ रही थी, अभी भी आ रही है, और यहाँ लेखन में जो है एक मार्क्स कम कर दिया गया है, यानी जो हमारी अ, क-, पत्र वगैरह जो आने वाले थे उसमें एक मार्क्स यहाँ से हटाया गया है। अब जो है बात करते हैं, यहाँ पे आपको ये बता दिया गया है अंक विभाजन, मतलब कहाँ से क्या क्या कितने कितने मार्क्स का आने वाला है ये भी हम देख लेते हैं। तो कविता में जो है मैंने आपको बता दिया था, अ, यहाँ पे आपको ये दिया गया है टिप्पण और प्ररूपण, एक एक मार्क्स वाले दो और दो दो मार्क्स वाले दो, यानी कि छह मार्क्स का आपका टिप्पण और प्ररूपण वाला चैप्टर जो है। यहाँ syllabus देखेंगे जब हम न्यू वाला, तो टिप्पण और प्ररूपण ये छह मार्क्स का चैप्टर है, ठीक है। उसके बाद बात करें हम विविध प्रयुक्ति क्षेत्र, एक एक मार्क्स वाले एक या दो दो मार्क्स वाले दो, छह मार्क्स का ये हो जाता है। ये रहा ये वाला चैप्टर हमारा, चैप्टर नंबर ट्वेंटी थ्री, ये भी छह मार्क्स का है। उसके बाद बात करें जनसंचार माध्यम, तो चार और चार आठ मार्क्स का जनसंचार, हिंदी और जनसंचार, तो आठ मार्क्स का ये होने वाला है आपका, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो है डिवाइड कर दिया गया है।
आई होप आपको समझ में आया होगा syllabus. अगर फिर भी कोई डाउट रहता है आप कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको बता रखा है निबंध वगैरह कितने मार्क्स का आने वाला है, कौन सी चीज़ कितने मार्क्स की आने वाली है। तो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ, भाव पलवन जो है तीन मार्क्स में आने वाला है, सार प्रतिवेदन चार मार्क्स का आएगा, निबंध आठ मार्क्स का आएगा और तालिका जो कि चार मार्क्स के आने वाली है। तालिका बहुत ही इजी है, तो उस चैप्टर को आप प्रिपेयर कर सकते हो अपने एग्जाम के लिए। चार मार्क्स आपके बहुत मायने रखते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से आप sample paper भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको लिंक दिख रहा होगा बीच वाला जो है ओल्ड और न्यू, इन दोनों पे क्लिक करके आप ओल्ड और न्यू sample paper भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो टोटल थर्टी एट प्रश्न आएंगे आपके, सभी के उत्तर अनिवार्य होंगे एक से सत्रह तक, और बत्तीस से चौंतीस बहुविकल्पीय प्रश्न है, मतलब एमसीक्यू है। तो जैसे इसमें आपको दिखा रहा है ना, बिल्कुल वैसे ही आपका पेपर आने वाला है। ये नहीं कि यही सेम टू सेम उठ के आ जाएगा, ऐसा ही आने वाला है, मीन्स कि इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे आपके पेपर में। तो sample paper आप डाउनलोड कर सकते हो, बाकी मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर की ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पहले अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर दो, क्योंकि इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो देखो आपका तो कुछ जाना नहीं, लेकिन हमें जो है बहुत कुछ मिल जाएगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए बात करते हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर की। तो तुलसीदास, एक था पेड़ एक था ठूठ, दो कलाकार सार कैसे करें, इन चार चैप्टरों में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एक तो आपका हो जाता है एक था पेड़ एक था ठूठ ठूठ, जिसमें से बहुत सारे जो है आपके पैराग्राफ टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, या फिर हम ये बोले काव्यांश जो है इसमें से आते हैं, या इनका जो हमारा काव्यांश दिया रहता है उनकी व्याख्या करनी होती है, सप्रसंग व्याख्या इसमें से आती है। दो कलाकार इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आंसर आपके आते हैं मोस्टली। तो ये दो चैप्टर जो है यहाँ से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके बाद बात करें इनमें से, तो आपको यहाँ इन चैप्टरों में से महादेवी वर्मा की पोयम जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पीढ़ियां और गट्टियां, कुब्ज, और ये तो हम इनकी तो बात ही क्या है, इनको तो हम छोड़ नहीं सकते, बिल्कुल ग्रामर पोर्शन के अकॉर्डिंग आ जाता है, हमारा लेखन में आ जाता है ये सारा का सारा। पत्र कैसे लिखे, भाव पलवन, प्रतिवेदन, टिप्पण, ये सारी चीजें हम छोड़ नहीं सकते, इनको तो हमें करना ही करना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
ये अभी इंपॉर्टेंट मैंने बताया नहीं है। हाँ, यहाँ से हमें देखो विराटा की पद्मिनी तो करना ही पड़ेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से सात से आठ मार्क्स का आएगा ही आएगा, तो ये चैप्टर बिल्कुल नहीं छोड़ना है, कर लेना है अच्छे से। तालिका और आरेख निर्माण ये बहुत ही इजी है, इसको आप कर सकते हो। निबंध कैसे लिखे ये भी बहुत आसान है, ठीक है। तो यहाँ से आप इन दो चैप्टर को भी करोगे तो भी काफी है। और उसके बाद पुस्तक का और खा में से आपको जो आसान पड़ेगा वो क वाला पड़ेगा, या आप खुद भी रीड करके देख सकते हो। अगर आपको क वाला करना हो तो ये चारों चैप्टर कर लीजिएगा, और अगर खा वाला करना हो तो चारों चैप्टर कर लीजिएगा। दोनों में से जो आपको इजी लगे, सुटेबल लगे, ज़्यादा आसान लगे, टाइम कम कंज्यूम कर रहा हो, वो वाला चैप्टर, वो वाला आपको पोर्शन कर लेना है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आपको इन, इन सारे इतना सारा करने के बाद भी अगर टाइम बच जाता है तो रिमेनिंग चैप्टर्स आपको कर लेने हैं, उनको छोड़ना नहीं है। बाकी अगर इनकी मैराथन क्लास चाहिए न्यू syllabus के अकॉर्डिंग या ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग, जैसे भी चाहिए हो कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि देखो एक ही वीडियो में दोनों चीज़ कवर नहीं हो पाएंगी, तो हम एक ही इसके अकॉर्डिंग कवर करने की कोशिश करेंगे, चाहे वो ओल्ड syllabus हो चाहे वो न्यू syllabus हो। और sample paper की अगर सेपरेटली वीडियो चाहिए हो तो वो भी कमेंट कर देना कि ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग हमें जो है sample paper की वीडियो चाहिए या न्यू syllabus के अकॉर्डिंग हमें sample paper की वीडियो चाहिए, ठीक है। और अदर सब्जेक्ट भी अगर कोई हो तो उसका भी कमेंट करके जरूर बताना, उसकी भी हम नेक्स्ट वीडियो जो है जरूर लेकर आने वाले हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं न्यू syllabus के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन कौन से होने वाले हैं एग्जाम के पर्पज से, पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखो यहाँ पे आपको सबसे पहला चैप्टर आपका वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तुलसीदास, सूरदास और मीराबाई, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनमें से, इन तीनों में से मीराबाई और तुलसीदास ये तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनसे जो है आपका काव्यांश आ सकता है, ठीक है। बिहारी और पद्माकर, दिनकर और बच्चन, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना और दुष्यंत कुमार यानी सातवां जो है। समकालीन कविता, आज की कविता राजेश जोशी और नरेश सक्सेना। चीफ की दावत ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पीढ़ियां और गिट्टियां ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, दोनों में ही है, ओल्ड और न्यू दोनों में ही है, मैंने अभी बताया आपको। बिहारी और पद्माकर वाली भी कर लेनी है आपको, और यहाँ से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना और दुष्यंत कुमार ये वाली भी नहीं छोड़नी है, ठीक है। वैसे कविता तो सारी आपको पढ़ लेनी है, छोड़नी कोई सी भी नहीं है, क्योंकि छोड़ोगे पोएम तो पछताओगे। कुछ छोटा सा चैप्टर है रीढ़ की हड्डी, बहुत ही आसान और पढ़ोगे आप जब इस चैप्टर को तो बहुत ही हंसी आएगी आपको, तो ये आप पढ़ सकते हो। अंडमान डायरी में कुछ खास था नहीं। कार्यालयी पत्राचार पढ़ना पड़ेगा आपको, टिप्पण पढ़ना पड़ेगा हिंदी। कुल मिला के आप जो है न्यू syllabus के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कुछ ज्यादा चीजें आप छोड़ नहीं सकते, सारी चीजें ऑलमोस्ट आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अभी जो है न्यू syllabus के अकॉर्डिंग कोई आया नहीं है कुछ भी, मतलब पेपर वगैरह भी अभी कंडक्ट नहीं किए गए हैं, एक तरीके से आप लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट ही किया जा रहा है। तो आपके लिए बेस्ट जो है मैं यही कहूँगा कि ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग अगर आप प्रिपरेशन करोगे तो वो ज़्यादा आपके लिए बेस्ट पड़ेगा, क्योंकि उसके उससे रिलेटेड आपको पी वाई क्यूज़ भी देखने को मिल जाएंगे, आपको sample paper मिल जाएगा, बुक्स मिल जाएंगी, सारी चीज़ें जो है इजीली अवेलेबल हो सकती है। उनसे रिलेटेड आपको चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो आप ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग करें तो वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए, पास होना भी आपके लिए ज़्यादा आसान पड़ेगा ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग अगर आप प्रिपरेशन करते हो तो। ठीक है, अब यहाँ पे बात करें हिंदी और जनसंचार माध्यम, ये भी इंपॉर्टेंट है, आठ मार्क्स का हमने देखा। ये तीन चैप्टर तो हमें करने ही करने हैं, ये छः छः बारह, बारह और आठ, बीस मार्क्स तो यही हो जाते हैं आपके। बाकी जो है आपके पैसेज वगैरह आने ही वाले हैं, उनमें से आप कवर अप कर ही लोगे। तो ये तीन चैप्टर जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को नहीं छोड़ना है। साथ ही आपको दो चार चैप्टर मैं और बता दे रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि रीढ़ की हड्डी, कुटज और पीढ़ियां, पीढ़ियां और गिट्टियां, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा, इसको आप छोड़ सकते हो। बड़ी ही बोरिंग सी कहानी, कहानी क्या, कहानी टाइप की है एक तरीके से, बहुत ही बोरिंग सी है, मजा बिल्कुल नहीं आएगा आपको इसको पढ़ने में। आप यहाँ से आप चैप्टर टू कर सकते हो, रीति काव्य, पद्माकर और बिहारी। इन chapters में आपको मेनली करना क्या है, इनकी जो व्याख्याएं हैं और कविता। देखो अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप पूरी पूरी कविताएं पढ़े, तो कविता का नाम और कविता का कवि कौन है ये आपको याद कर लेना है, और साथ ही कहानी में भी आपको रखनी है, क्योंकि एमसीक्यूज जो आने वाले हैं उसमें यही पूछा जाएगा कि इस कविता के कवि का नाम क्या था और इस कवि, इस कवि ने कौन सी कविता लिखी थी आपके पाठ्य पुस्तक में। तो ऐसे करके पूछ सकता है क्वेश्चन, तो आपको याद रखना है ये सारी चीजें। I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गई हो, और जो चीज मैंने आपको बोला, जैसा कि आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, कोई भी डाउट हो, नेक्स्ट वीडियो किससे रिलेटेड चाहिए, सारी चीजें आप कमेंट कर सकते हो, या फिर कोई डाउट हो तो हमें पर्सनली कांटेक्ट भी कर सकते हो। मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा बार बार मेरा नंबर जो है डिस्प्ले होता रह रहा है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि जैसी ही आपके लिए लेटेस्ट वीडियो कोई आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with Educenter Delhi.